नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. अफ़ग़ानिस्तान ने नरेंद्र मोदी के विश्व गुरु की मार्केटिंग का बाजा बजा दिया है। टेलीविजन चैनलों के एंकरों की समझ में नहीं आ रहा है कि तालिबान को सलाम करना है, उनका एहतराम करना है या दुष्ट पाजी आतंकी कहना है। हालांकि अमर उजाला जैसे कुछ अखबारों ने भारत की विदेश नीति को अपने हाथ में लेने की भरपूर कोशिश की है, लेकिन दिक्कत यह है कि उनको न अफ़ग़ानिस्तान वाले पढ़ते हैं, न अमेरिका वाले, न चीन, तुर्की या रूस वाले। संबित पात्रा जैसे वाचाल प्रवक्ता बुद्धू की तरह टीवी पर ताकते रहते हैं। विदेश नीति उनकी समझ में उतनी ही आती है जितनी मोदी जी को चाइनीज, हिब्रू या पश्तो भाषा। विदेश मंत्री एस जयशंकर के बारे में अभी तक आप सोचते रहे होंगे कि आईएफएस अफसर रहे हैं, विदेश सचिव रहे हैं तो बड़े काबिल आदमी होंगे, लेकिन अफ़ग़ानिस्तान के मामले ने साबित कर दिया है कि आईएएस, आईपीएस, आईएफएस होने का मतलब काबिल होना हरगिज नहीं होता। अफ़ग़ानिस्तान के मामले में नरेंद्र मोदी पर दुनिया हंस रही है। जयशंकर ने उनका अच्छा खासा तमाशा बना दिया है। आपको पता ही होगा कि ब्रिक्स देशों की बैठक थी। ब्रिक्स मतलब ब्राजील, रूस, इंडिया, चीन और साउथ अफ्रीका। मोदी उसकी मेजबानी कर रहे थे, भारत इसका मेजबान देश था। इस बैठक में इन सभी देशों के राष्ट्राध्यक्ष शामिल थे। इनमें से ज्यादातर मोदी के घनिष्ठ मित्र हैं। यह अलग बात है कि उनमें से ज्यादातर अब अनिष्ट मित्र हो चुके हैं, जैसे चीन वाले शी जिनपिंग, रूस के व्लादिमीर पुतिन, ब्राजील के बोल्सोनारो वगैरह वगैरह। यहां तक तो ठीक था। ब्राजील और दक्षिण अफ्रीका का कोई भी हित अफ़ग़ानिस्तान में नहीं है या कुछ ज्यादा नहीं है, तो मोदी को उनका साथ मिल गया। लेकिन 17 सितंबर को एससीओ यानी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बैठक होनी है और इसे लेकर मोदी के चेहरे का रंग उड़ा हुआ है, क्योंकि भारत भी इसका स्थायी सदस्य है, लेकिन इसमें भारत के साथ चीन है, रूस है, पाकिस्तान है, ताजिकिस्तान है, किर्गिस्तान है, उज्बेकिस्तान है और तुर्कमेनिस्तान है। इस बैठक में सबसे बड़ा मुद्दा अफ़ग़ानिस्तान होने वाला है। अब दिक्कत यह है कि अपने विश्व गुरु इसमें अलग थलग पड़ने वाले हैं, क्योंकि अफ़ग़ानिस्तान में जो कुछ भी हुआ है वो चीन, रूस और पाकिस्तान की बड़ी प्लानिंग का हिस्सा है और अमेरिका का पिछलग्गू होने के चक्कर में मोदी जी ने भारत की विदेश नीति का सत्यानाश कर डाला है। आप जानते होंगे मोदी ताकते रह गए और पाकिस्तान ने उन्हें समझा दिया कि विदेश नीति कोई जियो का सिम नहीं है भैया कि लगाइए और डाटा चालू, और ना ही मेक इन इंडिया की मार्केटिंग नौटंकी जुमलेबाजी। इसमें बुद्धि लगती है, बुद्धि, बहुत पढ़ाई लिखाई, समझदारी और दूरदर्शिता की जरूरत पड़ती है। खाली नेहरू जी को गाली देने से आपको दुनिया के साथ तालमेल बनाने का सलीका नहीं आ जाएगा।
शंघाई कोऑपरेशन की बैठक को लेकर मोदी और एस जयशंकर को पसीना आया हुआ है, क्योंकि यहां भारत को छोड़कर सारे सदस्य देश अफ़ग़ानिस्तान और तालिबान के मुद्दे पर एक हैं। चीन, रूस और पाकिस्तान के साथ लामबंद हैं और सबने अपने अपने हित पहले ही देख लिए हैं। मोदी जी बंगाल और असम की रैली में बहुत बिजी थे, इसलिए उनको टाइम नहीं मिला इधर उधर देखने का। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के अखबार ग्लोबल टाइम्स ने लिखा है कि भारत को छोड़कर शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के सभी सदस्य देश तालिबान के मुद्दे पर एक साथ हैं। यह बैठक ताजिकिस्तान की राजधानी दुशांबे में होनी है। चीन और रूस बाकी के अहम देश ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान और पाकिस्तान के साथ अफ़ग़ानिस्तान के मसले पर समन्वय कर रहे हैं। ग्लोबल टाइम्स ने यह भी लिखा है कि पाकिस्तान अफगान तालिबान के बहुत करीब है। तालिबान ने खुद ही कहा है कि वो चीन के बेल्ट रोड प्रोजेक्ट में शामिल होना चाहता है पूरे दिल से। लेकिन सबसे शर्मनाक भारत के लिए है। विदेश नीति में अनुदार निर्णयों के कारण भारत के लिए उपजे नए हालात से डील करना मुश्किल हो गया है। नई दिल्ली शायद पाकिस्तानी तालिबान का समर्थन करे, लेकिन अब इसमें बहुत देर हो चुकी है पहले ही। अपने विश्व गुरु समझ ही नहीं पाए कि तालिबान अब विश्व राजनीति का सच है। अमेरिका के तमाम मोस्ट वांटेड नई सरकार में मंत्री गवर्नर बन चुके हैं, उनके साथ बैठकें हो रही हैं। अफ़ग़ानिस्तान मामलों के जानकार बताते हैं कि अफ़ग़ानिस्तान के पूरे घटनाक्रम की पटकथा चीन और रूस लंबे समय से लिख रहे थे पाकिस्तान के साथ मिलकर, और विश्वगुरु को इसकी हवा तक नहीं लगी। और जब तक वो चुनाव की खुमारी से निकलते, पाकिस्तान हमारी लंका लगा चुका था अफ़ग़ानिस्तान में। चीन और रूस दोनों पहले दिन से कह रहे हैं कि हम तालिबान की सरकार के साथ तालमेल बनाकर चलेंगे। कहा जा रहा है कि चीन जल्दी ही तालिबान की अंतरिम सरकार को मान्यता देने वाला है, दे सकता है। भारत की स्थिति का अंदाजा इसी से लगा लीजिए कि उसने आनन फानन में अपने दूतावास का कामकाज समेट लिया। विश्वगुरु ने बिल्कुल नहीं सोचा कि इसका संदेश क्या जाएगा। नई परिस्थितियों के लिए प्रभु न तो तैयार थे और न ही उनकी समझ में कुछ आ रहा था। दूसरी तरफ चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता वांग वेनबिन से पूछा गया कि वो अफ़ग़ानिस्तान में तालिबान की अंतरिम सरकार की घोषणा को कैसे देखते हैं। इस सरकार में कई प्रतिबंधित आतंकी हैं, कोई अल्पसंख्यक शामिल नहीं है और ना ही कोई महिला है इसमें, तो क्या चीन इस सरकार को मान्यता देगा?
इस पर वांग वेनबिन ने कहा कि अफ़ग़ानिस्तान में चीनी दूतावास सामान्य रूप से काम कर रहा है। हम नई सरकार के साथ संपर्क में हैं। अफगान सरकार और वहां के नेताओं से बातचीत के लिए हम हमेशा ही तैयार हैं। हम उम्मीद करते हैं कि अफ़ग़ानिस्तान की नई सरकार सभी समूहों को जगह देगी और साथ ही आम अफगान नागरिकों के साथ अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की अपेक्षाओं पर खरी उतरेगी। इससे पहले चीन ने अफ़ग़ानिस्तान की नई सरकार का स्वागत करते हुए कहा था कि पिछले तीन हफ्तों से जारी अनिश्चितता का अंत हो गया है। उन्होंने कहा था, मतलब चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने, कि नई सरकार अब अफ़ग़ानिस्तान में कानून व्यवस्था को पटरी पर लाए और युद्धग्रस्त देश के निर्माण में जुट जाए। रूस ने भी इसी से मिलता जुलता बयान जारी किया है। कहा जा रहा है कि अमेरिका ने जिस रात अफ़ग़ानिस्तान छोड़ने का ऐलान किया, उस रात शी जिनपिंग और पुतिन पूरे समय एक दूसरे के संपर्क में थे और अपने विश्व गुरु देख रहे थे कि किस किस अखबार में अपना प्रचार छपा है, कहां-कहां चुनावी रैली करनी है और किस यूट्यूब वाले ने उन्हें विश्व गुरु मानने से इनकार कर दिया है। अफ़ग़ानिस्तान में चीन की सक्रियता का अंदाजा इसी से लगाइए कि उसने तत्काल चार करोड़ डॉलर की कीमत के अनाज, सर्दी से बचाव के सामान, वैक्सीन और दवाई भेजने की घोषणा कर दी। आठ सितंबर को चीनी विदेश मंत्री वांग यी ने पाकिस्तान, ईरान, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान के विदेश मंत्रियों के साथ बैठक कर ली और इस बैठक में अफ़ग़ानिस्तान को तीस लाख वैक्सीन की डोज देने का ऐलान कर दिया। इससे तय है कि अमेरिका के जाने के बाद अफ़ग़ानिस्तान पर अब चीन और रूस का दबदबा बढ़ेगा। इस खेल में पाकिस्तान भी अहम खिलाड़ी बनकर उभरेगा। मतलब विश्व गुरु की कृपा से अफ़ग़ानिस्तान में भारत का पत्ता साफ। अफ़ग़ानिस्तान में भारत की मौजूदगी अब चीन और पाकिस्तान के सामने न के बराबर होगी, यह तय है। अफ़ग़ानिस्तान में चीन की पहुंच पर अमेरिका की सीधी नजर है। तालिबान सरकार की घोषणा के बाद अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा कि तालिबान के साथ चीन वास्तविक समस्या है। चीन तालिबान के साथ एक व्यवस्था बनाने की कोशिश करने जा रहा है। मैं इस बात को लेकर पूरी तरह से आश्वस्त हूं कि पाकिस्तान, रूस, ईरान सब अपनी अपनी रणनीति पर काम कर रहे हैं, लेकिन बाइडेन ने भारत का नाम तक नहीं लिया। अफ़ग़ानिस्तान को लेकर जब दुनिया के राष्ट्राध्यक्ष पल पल लगे हुए थे तो अपने विश्वगुरु आइस पाइस खेल रहे थे। आप जानते ही होंगे कि अमेरिका ने तालिबान की अफ़ग़ानिस्तान के रिजर्व फंड तक पहुंच रोक दी थी, लेकिन चीन और रूस ने तुरंत कहा कि हम अफ़ग़ानिस्तान के सामने आर्थिक संकट खड़ा नहीं होने देंगे। अल जजीरा ने अपनी रिपोर्ट में सूत्रों के हवाले से बताया था कि तालिबान जब सरकार की घोषणा करने जा रहा था तो उसने तुर्की, चीन, रूस, ईरान, पाकिस्तान और कतर को बाकायदा आमंत्रित किया था और अपने विश्वगुरु रिपब्लिक और टाइम्स नाउ पर वीडियो गेम वाली ब्रेकिंग न्यूज का मजा ले रहे थे।
इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कर दीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। नमस्कार।